दोस्तों, मेरा नाम है सुनील और आप देख रहे हैं अपना लोकप्रिय यूट्यूब चैनल जिसका नाम है Sunil Jaswal Bibliophile. दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे हिमाचल प्रदेश टेट जून 2024 को जो हुआ था दोस्तों, इसके यहाँ पे कुछ क्वेश्चन लिए गए हैं और उनको एक्सप्लेन किया गया है ताकि आपकी जितनी भी आगामी परीक्षाएं होंगी तो उसमें ये आपके लिए हेल्पफुल हो सके। तो चलिए बात करते हैं दोस्तों सबसे पहले क्वेश्चन की। सिंधु घाटी का दोस्तों जो सिंधु घाटी स्थल है जिसका नाम है कालीबंगन, वो किस प्रदेश में है? तो यहाँ पे ऑप्शन देख सकते हैं हम लोग, पंजाब में है या फिर आपके पास राजस्थान में, गुजरात में या फिर कर्नाटक में। तो दोस्तों इसका सही जवाब होगा राजस्थान में। तो यहाँ पे हम इसका एक्सप्लेनेशन भी देख लेते हैं। कालीबंगन दोस्तों जो है वो राजस्थान के हनुमानगढ़ जिले में है और कुछ जो एक्स्ट्रा स्थल हैं दोस्तों उनको भी देख लेते हैं। हड़प्पा कहाँ पे है? हड़प्पा पाकिस्तान में है। मोहनजोदड़ो कहाँ पे है दोस्तों? तो मोहनजोदड़ो पाकिस्तान के सिंध प्रांत में है और ये लड़काना जिले में पड़ता है। आलमगीरपुर कहाँ पे है दोस्तों? तो ये यूपी के मेरठ जिले में पड़ता है। और लोथल कहाँ पे? ये एक प्रश्न काफी बार टेट के प्रश्न में, टेट के एग्जाम में पूछा जाता है। लोथल जो है दोस्तों गुजरात राज्य में है और ये भी पूछा जाता है कि सिंधु घाटी सभ्यता का जो बंदरगाह है दोस्तों वो कहाँ पे है? तो वो गुजरात में है, जिसका नाम है लोथल। सूत कोटदा दोस्तों ये गुजरात के कच्छ जिले में पड़ता है। चौहुदड़ो दोस्तों ये भी पाकिस्तान में है। सूत कांगेडोर दोस्तों ये भी पाकिस्तान के बलूचिस्तान में है। कोट दीजी दोस्तों पाकिस्तान के सिंध प्रांत में है। वनवाली ये हरियाणा राज्य के फतेहाबाद जिले में है। दोस्तों धोलावीरा किस स्थान में है, किस जगह में है दोस्तों, इसके बारे में अगर आपको पता है तो कमेंट बॉक्स में जरूर टाइप करें। चलिए अभी आगे नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं दोस्तों। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास दिया गया है, हड़प्पा सभ्यता की खोज किसने की थी? तो आपके पास यहाँ पे चार ऑप्शन दिए गए हैं, इसमें से आप लोगों को देखना पड़ेगा कि कौन सा ऑप्शन सही रहेगा। तो दोस्तों यहाँ पे देखते हैं हम लोग, इसका सही जवाब है सी ऑप्शन में दयाराम साहनी के द्वारा। दोस्तों हड़प्पा सभ्यता जो है दोस्तों वो रावी नदी के किनारे है और इसकी खोज दयाराम साहनी एवं माधव स्वरूप वत्स के द्वारा 1921 में की गई थी। तो इस चीज को आप लोगों ने बिल्कुल ध्यान से देखना है कि जो हड़प्पा सभ्यता है दोस्तों वो रावी नदी के किनारे है और इसकी खोज दयाराम साहनी के साथ माधव स्वरूप वत्स के द्वारा 1921 में की गई। और दोस्तों ये पाकिस्तान के मोंटगोमरी जिले में पड़ता है। अब बात करते हैं दोस्तों हड़प्पा सभ्यता की। इसे सिंधु घाटी सभ्यता भी कहा जाता है। क्यों कहा जाता है? क्योंकि दोस्तों जो हड़प्पा सभ्यता थी वो सिंधु नदी के किनारे बसी हुई थी। मोहनजोदड़ो दोस्तों सिंधु नदी के किनारे बसा हुआ है और इसकी खोज राखलदास बनर्जी के द्वारा की गई और इसकी खोज 1922 में की गई और ये पाकिस्तान के सिंध प्रांत लरकाना जिले में स्थित है। तो यहाँ पे आप लोगों ने दो स्थलों को पढ़ा है जिसमें कि हड़प्पा सभ्यता और फिर इसके बाद दोस्तों आपके पास मोहनजोदड़ो। तो मोहनजोदड़ो को मृतकों का टीला भी कहा जाता है। तो यहाँ पे अब हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। भारत में कितने ऐसे राज्य हैं यहां पर पंचायती राज व्यवस्था नहीं है? दोस्तों यहां पे ऑप्शन में वन दिया है, टू दिया है, तीन दिया है, थ्री दिया है, फाइव दिया है। तो इसका सही जवाब होगा दोस्तों तीन स्टेट्स में पड़ता है और ये किस आर्टिकल में आता है दोस्तों? ये आर्टिकल आपके पास 243 एम में इसके बारे में बताया गया है। और ये कौन कौन से आपके स्टेट हैं दोस्तों? एक तो नागालैंड है, मेघालय है दोस्तों, मिजोरम है और दिल्ली ऐसा केंद्र शासित प्रदेश है जिसमें पंचायती राज व्यवस्था नहीं है। बाकी केंद्र शासित प्रदेश जो बाकी केंद्र केंद्र शासित प्रदेश है दोस्तों, यूटी है दोस्तों, उसमें पंचायती राज व्यवस्था है। दोस्तों पंचायती राज व्यवस्था किस तरह से होती है? ये तीन स्तरों पर होती है। गांव स्तर पर होती है, विलेज स्तर पर होती है ग्राम पंचायत, ब्लॉक स्तर पर होती है पंचायत समिति या फिर ब्लॉक समिति भी, जिला स्तर पर दोस्तों जिला पंचायत, जिला परिषद कहा जाता है। और दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं कि पंचायती राज जो व्यवस्था थी ये सबसे पहले नागौर डिस्ट्रिक्ट, राजस्थान का दोस्तों नागौर डिस्ट्रिक्ट है, वहां पे इसे इंप्लीमेंट किया गया था। और ये जो इंप्लीमेंट किया गया था उसमें प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू थे। दोस्तों पंचायती राज व्यवस्था को लागू करने वाला जो दूसरी स्टेट है वो आंध्र प्रदेश है। तो इस चीज को भी आप लोगों ने बिल्कुल अच्छे तरीके से देखना है कि दूसरी स्टेट कौन सी है, वो आंध्र प्रदेश है। 1992 में दोस्तों पंचायती राज व्यवस्था को तिहत्तरवें संविधान संशोधन द्वारा ऑफिशियल तौर पर इसको रूप दिया गया था, औपचारिक रूप दिया गया था। पंचायती राज व्यवस्था पहली अगर इसकी समिति की बात करेंगे जो इसमें रिकमेंडेशंस दी थी तो बलवंत राय मेहता समिति थी जिन्होंने पंचायती राज व्यवस्था पर अपनी सिफारिशें दी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, पृथ्वी अपनी दूरी पर घूमती है, किस डायरेक्शन में घूमती है? जो हमारी पृथ्वी है दोस्तों वो जैसे आप लोगों को पता है कि हमारे पास हमारे सौरमंडल में आठ ग्रह हैं, नौ ग्रह हमारे पास जो बुध ग्रह है, उसके बाद दोस्तों आपके पास जैसे जैसे आगे जो लाइनें बढ़ती जाती हैं, जैसे आपके पास यहाँ पे सूर्य, यहाँ पे बुध ग्रह है दोस्तों, और फिर इस तरह से दोस्तों आपके पास लास्ट में प्लूटो ग्रह आता है जो अभी ग्रहों की सूची में उसको नहीं लिया गया। तो यहाँ पे सिर्फ हमने यही बताना है जो प्रश्न पूछा गया है, पृथ्वी अपनी दूरी पर घूमती है, पृथ्वी अपनी दूरी पे उत्तर से दक्षिण की तरफ घूमती है, पूर्व से पश्चिम की तरफ घूमती है। बहुत सारे बच्चों को इसमें डाउट क्रिएट हो जाता है कि वो पूर्व से पश्चिम की तरफ घूमती है, लेकिन ये ऑप्शन ठीक नहीं है, दक्षिण से उत्तर की तरफ या फिर पश्चिम से पूर्व की तरफ। तो इसका सही जवाब होगा दोस्तों पृथ्वी हमेशा पश्चिम से, वेस्ट से ईस्ट की तरफ घूमती है, जिसे पृथ्वी का घूर्णन घूर्णन जब दोस्तों जब पृथ्वी घूर्णन करती है उसे परिभ्रमण कहते हैं। और ये जो दोस्तों जो गति होती है ये दैनिक गति होती है, ये दिन के समय दिन इसकी वजह से ही दिन और रात बनते हैं। यहाँ पे आपको कुछ शब्दों का भी ध्यान रखना पड़ेगा, जैसे यहाँ पे मैं बता रहा हूं दोस्तों परिभ्रमण जो कि दैनिक गति होती है और ये एक दिन में तेईस घंटे छप्पन मिनट और चार सेकंड का समय लेती है। पृथ्वी अपने अक्ष पर घूमने के लिए तेईस घंटे छप्पन मिनट चार सेकंड का समय लेती है। और दोस्तों जो पृथ्वी है जब सूर्य के चक्कर लगाती है उसे हम लोग परिक्रमण कहते हैं। फर्क सिर्फ यहां पे देख सकते हैं क्र का और ब्र का पड़ता है। दोस्तों यहां पे शब्दों का अगर थोड़ा बहुत भी अगर आपको नॉलेज होगा तो आप क्वेश्चंस को ठीक कर लेंगे। और परिक्रमण में क्या होता है कि सूर्य पृथ्वी जो है सूर्य के चक्कर काटती है, इसके बारे में पहले से विवाद था, लेकिन बाद में जैसे जैसे खोज होती गई और चीजें सामने निकल के आई। जैसे कि पहले तो आर्यभट्ट थे, उन्होंने बता दिया था इसके बारे में कि पृथ्वी जो है सूर्य के चक्कर काटती है, और इसके बाद कोपरनिकस के द्वारा भी इसके बारे में बताया गया। और दोस्तों जो पृथ्वी एक साल में पूरा चक्कर काटती है वो क्या है, तीन सौ पैंसठ दिन लेती है, पांच घंटे अड़तालीस मिनट और छियालीस सेकंड लेती है। तो ये जो मैंने फैक्ट यहाँ पे बताई ये काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, यहां से भी प्रश्न पूछे जाते हैं। पृथ्वी सूर्य से दूरी के क्रम में तीसरा ग्रह है, तो ये आप लोगों ने देखना है दोस्तों। पृथ्वी की सूर्य से दूरी कितनी है दोस्तों, पंद्रह करोड़ है। सूर्य से पृथ्वी तक जो प्रकाश पहुंचता है, सूर्य का जो प्रकाश पृथ्वी तक पहुंचता है वो कितना टाइम लेता है, तो ये आठ मिनट बीस सेकंड लेता है। ये पूरा याद रखना आप लोगों ने। आकार की दृष्टि से देखें, साइज की दृष्टि से देखें, पृथ्वी पांचवा ग्रह है दोस्तों। इसमें सेवेंटी परसेंट पानी है और ट्वेंटी नाइन परसेंट इसमें जो स्थलीय भाग है, भूमि है। पृथ्वी अपने अक्ष पर साढ़े तेईस डिग्री झुकी हुई है। तो यहां से सभी प्रश्न बनते हैं जो मैंने एक ही स्लाइड्स में इंक्लूड कर लिए हैं। दोस्तों अभी बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। प्रसिद्ध संगीतज्ञ तानसेन का मकबरा कहां पे है? तो आगरा में है, ग्वालियर में है, झांसी में है या फिर जयपुर में है। तो इसको हम लोग यहां पे देखेंगे। दोस्तों जो तानसेन का जन्म था वो पंद्रह सौ छह में हुआ और इनका जो मकबरे की बात कही जा रही है ये ग्वालियर में है। ग्वालियर किस स्टेट में है? ग्वालियर आपका एमपी में है, मध्य प्रदेश में है। और दोस्तों इनका जो असली नाम है वो भी आप लोगों को पता होना चाहिए। इनका असली नाम राम तनु पांडे था। दोस्तों इन्होंने कुछ कृतियां भी हैं इनकी, मियां का मल्हार, मियां की टोडी और मियां का सारंग। दोस्तों अकबर ने तानसेन को उपाधि प्रदान की थी जिसका नाम है कंठावरण बानी बिलास, क्योंकि ये संगीत से जुड़े हुए थे। हरिदास हरिदास तानसेन के गुरु थे, तो ये फैक्ट भी आप लोगों ने याद रखना है। दोस्तों यहाँ पे अकबर की बात की जा रही है क्योंकि जो तानसेन थे वो अकबर के दरबार में थे, दरबार में थे और इस इसलिए अकबर के बारे में भी देख लेते हैं। दोस्तों जो अकबर का शासनकाल था उसकी जो प्रमुख विशेषता थी वो वन समदारी प्रथा थी। अकबर ने दीन इलाही धर्म की स्थापना की थी और ये प्रश्न टेट में काफी बार पूछा जाता है। कब की थी अगर आपको पता है तो कमेंट बॉक्स में टाइप कर दें। बीरबल के बचपन का नाम, यह भी प्रश्न पूछा जाता है। क्वेश्चन नंबर 96, एक जन एक साम्राज्य और एक नेता का नारा किसने दिया था? यहाँ पे हिटलर, नेपोलियन। दोस्तों यहाँ पे जो वो ऑप्शन डिलीट हो चुका है, इसके लिए माफी चाहते हैं। महात्मा गांधी। तो दोस्तों इसका जो सही जवाब होगा हिटलर होगा। हिटलर दोस्तों जो था वो जर्मनी देश से रिलेटेड था, तानाशाही था। हिटलर नाजी पार्टी का नेता था। दोस्तों उसकी जो फॉरेन पॉलिसी थी जिसका लक्ष्य था पूरी दुनिया में जर्मनों को एकजुट करना। दोस्तों इस तरह से कुछ नारे यहां पे दिए गए हैं जिसमें कि संपूर्ण क्रांति, तो दोस्तों ये जयप्रकाश नारायण के द्वारा नारा दिया गया था और ये प्रश्न काफी बार पूछा जाता है। इंकलाब जिंदाबाद का नारा किसने दिया था? भगत सिंह ने दिया था और यह भी प्रश्न काफी बार पूछा गया है। वेदों की ओर लोटो, दोस्तों ये प्रश्न टीजीटी आर्ट्स कमीशन में भी पूछा गया है और ये जो वेदों की ओर लोटो दयानंद सरस्वती के द्वारा दिया गया था, आर्य समाज से रिलेटेड थे। दोस्तों यहां पे इनका बचपन का क्या नाम था?
अगर आपको पता है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर टाइप करें। अब बात करते हैं दिल्ली चलो का नारा किसने दिया था? सुभाष चंद्र बोस जी ने दिया था। जय हिंद का नारा किसने दिया? ये भी सुभाष चंद्र बोस जी ने दिया। तुम मुझे खून दो, मैं तुम्हें आज़ादी दूँगा, ये नारा भी सुभाष चंद्र बोस जी ने दिया था। दोस्तों, हे राम, ये वाला नारा किसने दिया था? महात्मा गांधी जी के द्वारा दिया गया था। भारत छोड़ो आंदोलन, भारत छोड़ो दोस्तों जो था नारा, ये भी महात्मा गांधी के द्वारा दिया गया था। और भारत छोड़ो आंदोलन, ये भी महात्मा गांधी जी के द्वारा आंदोलन चलाया गया था, अंग्रेज़ों के विरुद्ध चलाया गया था। अब बात अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। विश्व में सबसे बड़ा वन क्षेत्र किस देश में है? तो आपके पास ऑप्शन दिया गया ब्राजील, कनाडा, रूस, उरुग्वे। तो सही जवाब यहाँ पे होगा रूस। दोस्तों ये आठ मिलियन वर्ग क्षेत्र में फैला हुआ है। दोस्तों जो रूस है, रशिया जो है, वन क्षेत्र में विश्व के कुल वन क्षेत्र का पांचवा हिस्सा है। बाकी कुछ इसके साथ रिलेटेड फैक्ट्स दिए गए, इनको भी देख लेते हैं। साइबेरिया का वन क्षेत्र दोस्तों वो रूस में है, ये पूछा जाता है ये किस देश में है। अमेजन वर्षा वन किस देश में है दोस्तों? ब्राजील में है। अटलांटिक वन क्षेत्र कहाँ पे है दोस्तों? तो ये कनाडा में है। और विश्व में दोस्तों जो बड़े वन क्षेत्र हैं इनके कुछ नाम है, जैसे कि चाइना हो गया, अमेरिका हो गया, ऑस्ट्रेलिया हो गया, ब्राजील हो गया। तो इसमें बड़े बड़े वन क्षेत्र जो वो पाए जाते हैं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ़ चलते हैं। ये कौन तय करता है कि कोई विधेयक धन विधेयक है या फिर नहीं है दोस्तों? तो राष्ट्रपति तय करता है, लोकसभा का अध्यक्ष तय करता है, प्रधानमंत्री, वित्त मंत्री। तो इसमें जो सही जवाब होगा दोस्तों वो आपके पास लोकसभा का अध्यक्ष ही तय करता है कि कोई विधेयक धन विधेयक है या फिर नहीं है। ये उनके ऊपर ही निर्भर करता है। उनका दोस्तों जो डिसीज़न होता है वो अंतिम होता है और इसे कोर्ट में चुनौती नहीं दी जा सकती है। इनके निर्णय को कोर्ट में, न्यायालय में चुनौती नहीं दी जा सकती है। धन विधेयक के बारे में भारतीय संविधान के अनुच्छेद 110 में बताया गया है। तो यह प्रश्न भी पूछा जाता है कि धन विधेयक किस संविधान के, भारतीय संविधान के किस आर्टिकल में है? तो आर्टिकल आपके पास 110, इसे आप लोगों ने याद रखना है। धन विधेयक को सबसे पहले लोकसभा में ही पेश किया जाता है। धन विधेयक को लोकसभा में ही पेश किया जाता है। इसे राज्यसभा में, इसके बाद जब लोकसभा में पास हो जाता है तो इसके बाद इसे राज्यसभा में भेजा जाता है। राज्यसभा जो दोस्तों, दोस्तों इस पर सिर्फ़ सिफारिश ही कर सकती है और इसमें वो किसी भी प्रकार का चेंज नहीं की, किया जा सकता है इसमें। और दोस्तों राज्यसभा को चौदह दिन के अंदर ही इसे वापस करना पड़ता है। राज्यसभा की जो सिफारिशें होती हैं उनको मानना ना मानना ये लोकसभा पर निर्भर करता है। तो यहाँ पे कुल मिला के प्रश्न ये निकल के आता है कि जो धन विधेयक है वो किस, ये कौन डिसाइड करता है कि वो धन विधेयक है या फिर नहीं है? तो ये लोकसभा का अध्यक्ष तय करता है। बिट्टो, दोस्तों जो बिट्टो पावर आप लोगों ने शब्द सुना होगा, ये किस भाषा से रिलेटेड है? तो ऑप्शन यहाँ पे दिए गए हैं लेटिन, फ्रांसीसी, अंग्रेजी या फिर जर्मन। तो बिट्टो दोस्तों जो शब्द है ये लैटिन भाषा से लिया गया है। बिट्टो जिसका अर्थ होता है कि मैं इसका निषेध करता हूं। दोस्तों बिट्टो पावर जिन देशों के पास है जो परमानेंट सदस्य हैं यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल्स के, जिसमें कि अमेरिका, चाइना, रशिया, ये तीन देश तो सभी को याद रहते हैं, लेकिन यहाँ पे आप लोगों को ये दो देश भी याद रखने पड़ेंगे, फ्रांस और ब्रिटेन। दोस्तों होता क्या है, जैसे यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल्स में जो बाकी सदस्य हैं अगर वो किसी प्रस्ताव पर अपनी सहमति जता रहे हैं लेकिन ये पांच देश सहमति नहीं जता रहे हैं तो ये वीटो पावर लगा सकते हैं और उस विधेयक को फिर वो पारित नहीं किया जा सकता है। तो इसका मतलब ये हुआ कि स्थायी पांच देश जो किसी भी प्रस्ताव को रोक सकते हैं, जबकि बाकी देश प्रस्ताव का समर्थन ही करते हैं, समर्थन भी कर रहे हो तो फिर दोस्तों तब भी उस विधेयक को पारित नहीं समझा जाता है जब तक ये पांच देश सहमति ना जताएं। चलिए अब आगे बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर हंड्रेड, तख्ते ताउस पर बैठने वाला अंतिम मुगल बादशाह कौन था? शाह आलम प्रथम, बहादुर शाह, शेर शाह, मोहम्मद शाह। तो इसका सही जवाब होगा मोहम्मद शाह। इस सिंहासन को मुगल बादशाह शाहजहां ने बनाया था, तो ये आप लोगों को याद रखना पड़ेगा। दोस्तों इसे बनाने में सात साल का समय लग गया था। तख्ते ताउस को मयूर सिंहासन भी कहा जाता है। दोस्तों पहले ये सिंहासन आगरा में था और बाद में इसे दिल्ली लाया गया। तो इस तरह से हमने यहाँ पे 91 से लेके 100 तक 10 क्वेश्चंस को डिस्कस किया है, डिटेल में डिस्कस किया और उन फैक्ट्स को, उन इंपॉर्टेंट चीजों को ऐड किया है जो पेपर में रेलिवेंट होती है, पेपर में पूछी जाती है या फिर पूछी गई है। तो दोस्तों ये आज का वीडियो था। फिर भी अगर आपके मन में कोई प्रश्न है तो कमेंट बॉक्स में जरूर टाइप करें। दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा आप अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। आप लोगों ने मुझे इतना समय दिया, आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you very much, दिल से।